नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके हमारे YouTube channel rock star education में। मैं हूं राज। हमने कल ही पेमेंट के रिगार्डिंग एक वीडियो बनाया था जहां बताया था कि बहुत छात्राओं को अब जो है पेमेंट नहीं दिया जाएगा बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग, क्योंकि उसमें बताया गया था कि बयालीस ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जहां पे फर्जीवाड़ा करके जो है स्कॉलरशिप का लाभ लिया जा रहा है। उसी में बहुत ऐसे लोग हैं जो कि कमेंट करके मुझे बहुत सारा अपडेट दिए हैं और उन्होंने उन्होंने पूछा भी है व्हाट्सअप चैनल के माध्यम से, व्हाट्सअप हमारे व्हाट्सअप चैट के माध्यम से, साथ में हमारे व्हाट्सअप जो वीडियो जो है हमारा चलता है उस पर कमेंट करा उन लोगों ने भर भर के कि हमारा जो है ये कमेंट आ रहा है सबके ऊपर कि आधार सीडेड है कोई और बैंक अकाउंट में और फॉर्म में कोई और बैंक अकाउंट डाले हैं तो पेमेंट रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा, क्योंकि हम कल जो वीडियो बनाए थे उसमें बताए थे कि पेमेंट रिजेक्ट के रिगार्डिंग हम बताए थे कि पेमेंट बहुत लोगों का अब नहीं आएगा। उसी में बहुत सारा का क्वेश्चन ये था कि आधार सीडेड जो है हमारा कोई और बैंक अकाउंट में, यानी कि जो हमारा बैंक जो है हमने फॉर्म भरते समय कोई और डाला था और, और हमारा जो आधार सीडिंग है वो किसी और यानी अन्य बैंक से है, तो क्या हमारा पेमेंट आएगा या फिर नहीं आएगा। इसके रिगार्डिंग हम आपको अपडेट बताते हैं, लेकिन बताने से पहले अगर आप चाहते हैं कि आपको इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे माध्यम से मिलते रहे तो आप आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। याद रहे, अगर आपने बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के फॉर्म को भरा है, आपका एकेडमिक ईयर बाईस तेईस या फिर तेईस चौबीस है और आपका पेमेंट अभी तक नहीं आया है, तो आपको कहीं ना कहीं इस वीडियो को देखना चाहिए। याद रहे, आपका जो ये क्वेश्चन है कि आधार सीडेड है किसी अन्य बैंक अकाउंट से और आपने फॉर्म भरते समय कोई और बैंक अकाउंट डाला था, तो क्या आपका पेमेंट आएगा या फिर रिजेक्ट हो जाएगा, तो क्या ये सब इस तरह का आपका क्वेश्चन था। हम आपको बता दें 110% आपका पेमेंट आएगा। आप फॉर्म भरते समय किसी भी प्रकार का जो है आप अकाउंट नंबर दिए थे और आपका फॉर्म वेरीफाई हो चुका है, तो रही बात कि आपका जो है बैंक किस बैंक में पैसे आएंगे, तो क्लियरली समझिए आपका जो आधार सीडेड बैंक अकाउंट है, चाहे वो आपने फॉर्म भरते समय उसमें डाला हो चाहे नहीं डाला हो, आपका पेमेंट जो है आधार सीड ही अकाउंट में जाएगा। सबसे पहले आप एक बार क्लियर समझ लीजिए, आपको आना है गूगल पर, लिखना है U D I D dot G O V dot in और आने के बाद इस प्रकार का साइट खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना चेक कर लेना है। यहाँ पे जब आएगा आधार कार्ड सर्विस में, तो यहाँ पे देखने को मिलता है बैंक सीडिंग स्टेटस, इस पर क्लिक कर कर आप अपना बैंक सीडिंग स्टेटस बिल्कुल चेक कर लीजिएगा। यहाँ से आपका ये पता लग जाएगा, या तो आप लॉगिन करके चेक कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली आधार सीडिंग स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से चेक कर सकते हैं। याद रहे, यहाँ से आपका यह क्लियर हो जाएगा कि आपके जो बैंक अकाउंट हो, आपका जो आधार कार्ड है उसमें कौन सा बैंक अकाउंट सीडेड किया गया है। यहाँ जो है नीचे में आपको बैंक अकाउंट का जो है नाम देखने को मिल जाएगा। साथ में जो है जैसा कि हम आपको दिखा देते हैं, हमने जो है यहाँ पे अपना आधार नंबर डाला, हम लॉगिन विथ ओटीपी पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चला जाएगा। हम जो है ओटीपी डालेंगे, उसके बाद हम लॉगिन हो जाएंगे। आप याद रहे, इस चीज़ को चेक करने के लिए आपके आधार कार्ड से जो है मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है, तभी आप इस जो है आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को जब यहाँ पे आप डालेंगे तो आपने आधार जो यूडीआईडी का साइट है यहाँ पे अपने डैशबोर्ड यानी कि प्रोफाइल पर लॉगिन हो पाएंगे और पता कर पाएंगे कि क्या कैसे चल रहा है। हमारा जो है आ चुका है, हम क्या करेंगे यहाँ पे डाल रहे हैं और इसके बाद हम क्या करेंगे लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे फोटो आ जाएगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो सारे सर्विसेज के नाम आएंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को आपको मिलेगा बैंक सीडिंग स्टेटस, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए यहाँ पे आ जाएगा कि Congratulation, your Aadhaar bank mapping has been done. Aadhaar number जो आपका रहेगा वो लास्ट डिजिट रहेगा। कौन सा बैंक सीडिंग किया हुआ यहाँ पे यहाँ बताया गया है कौन सा बैंक है। आपका जो है स्टेटस क्या है, तो एक्टिव है, तो बिल्कुल ये चेक कर लीजिएगा आपका एक्टिव है या फिर नहीं है। उसके बाद आप लास्ट अपडेट कब कराए थे तो वो है। ये लास्ट अपडेट से कोई मतलब नहीं है, आपका ये एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है, ग्रीन होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका ग्रीन है तो आपको टेंशन नहीं लेना है। चाहे आपने फॉर्म भरते समय कोई भी अकाउंट दिया हो और आपका आधार सीडिंग कोई और बैंक से है और वो बैंक सिर्फ आपको पता कर लेना है कि आपका जो बैंक है वो क्या है, क्या वो वो जो भी बैंक यहाँ शो कर रहा है वो एक्टिव है। अगर एक्टिव है तो अच्छी बात है, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपका पेमेंट जब भी रिलीज़ होगा आपके अकाउंट में भेज दिए जाएंगे। लेकिन अगर यहाँ पे इनएक्टिव है या फिर रिजेक्ट है तो ऐसे केस में क्या है, आप अपने कोई भी बैंक, आपके पास जितने भी खाता है, किसी, देखिए एक बात हरदम याद रखिए, हम प्रत्येक वीडियो में बताते हैं, आपके पास अगर पांच खाता है तो आप पांचों खाता में आधार लिंक करवा सकते हैं। याद रखिएगा, अगर आपके पास पांच बैंक का खाता है अलग अलग तो आप पांचों में आधार लिंक करवा सकते हैं, लेकिन आधार सीडिंग उस पांच में से किसी एक बैंक में ही किया जाएगा। इस बातों को ध्यान में रखेंगे। साथ में यह भी जान लीजिए, जितने भी सरकारी पैसे आते हैं, चाहे वो बिहार सरकार दे या राज्य सरकार दे या केंद्र सरकार, सारे के सारे में जो है आपका याद रखिएगा कि वो जो है सरकारी पैसा आपके मैपिंग अकाउंट में ही दिए जाएंगे। तो याद रहे, इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो हम आपको दे रहे हैं, ये इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो को जरूर देखिएगा और कहीं ना कहीं आप समझ गए होंगे कि आपका पेमेंट जो है अब रिजेक्ट नहीं होगा। तो अगर आपने जो है आधार सीडिंग आपका बैंक अकाउंट कोई और था और आपने फॉर्म भरते समय कोई और बैंक डाले थे, तो आप फॉर्म भरते समय कोई और बैंक अकाउंट डाले थे तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपका जो भी बैंक अकाउंट दिया हुआ था उसमें पैसा आ जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग का जो कमेंट था या फिर व्हाट्सएप पे आप लोगों ने लिख कर हमसे चैट करा था, इस चीज़ से यह क्लियर हो गया होगा कि आपका आधार सीडिंग बैंक अकाउंट कोई और हो या फिर आपका फॉर्म में जो अकाउंट नंबर देते वो कोई और है, उससे कोई मतलब या फिर ताल्लुकात नहीं है। बस आपका Aadhaar seeded bank account active होना चाहिए जिस पे आपका सरकारी पैसा आएगा। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए बने रहिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो तक के लिए धन्यवाद।